अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। Let's get started.
Welcome back to xavbyte। मेरा नाम जेवियर है और आप देख रहे हो मेरा चैनल xavbyte। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको India post payment bank में India post payment bank से पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में पैसे कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर India post payment bank से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हो, पोस्ट पेमेंट बैंक अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है, इसमें पैसे कैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं, यूपीआई अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है, यूपीआई से कैसे पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं, सारे वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं आप India post payment bank से अपने पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेंड मनी का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है होम होम पेज में। यहाँ पे आपको करना है सेंड मनी। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। तो आपको चले जाना है पाँच नंबर ऑप्शन में, जो है कि जो है P O S B sweep out, ठीक है। यहाँ पे आपको करना है click P O S B sweep out. तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपके India post payment bank savings account में पर्याप्त बैलेंस होने चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो बैलेंस छः हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपये है। और यहाँ से जो कि मेरा पहले से ही एक पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट है उसमें ये अकाउंट लिंक किया हुआ है। ये India post payment bank में सेविंग्स अकाउंट कैसे लिंक किया जाता है, इस पर भी मैंने बहुत एक वीडियो बनाई है। आप आई बटन में उस वीडियो को देख सकते हो या मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक से उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको अमाउंट है, यहाँ पे करना है अमाउंट इंटर। तो यहाँ पे मैं दूंगा छः हज़ार रुपये। रिमार्क्स में ऑप्शनल है, आप चाहे तो रिमार्क्स दे सकते हो या रिमार्क्स को छोड़ दीजिए। यहाँ से आपको करना है कंटिन्यू। यहाँ पे आप देख सकते हो इतने रुपए आपकी India post post payment bank से कट के ये डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट मतलब कि पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में ट्रांसफ़र होंगे। यहाँ से आपको करना है कंफर्म। यहाँ पे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी आएगा। मान लीजिए ओटीपी नहीं आता है तो ये रीजनरेट ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करके ओटीपी को रीजनरेट मतलब दोबारा प्राप्त कर सकते हो। तो अभी तक मेरा ओटीपी नहीं आया है, जब ओटीपी आ जाएगा, चलिए मेरा ओटीपी आ गया, अब मैं ओटीपी दे देता हूँ।
इस बॉक्स में मैंने ओटीपी को इंटर कर दिया है। अब मैं करूँगा सबमिट। ये देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया है और यहाँ से मेरे India post payment bank से पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में सक्सेसफुली पैसे ट्रांसफ़र हो चुके हैं। यहाँ से चला जाता हूँ गो होम पे और यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पे अमाउंट अभी पहले जैसा ही हो गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो से रिलेटेड कोई भी अगर प्रॉब्लम है या कोई टॉपिक समझ में नहीं आया तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा आपके कमेंट्स के जवाब देने की। मैं ऑलमोस्ट आपके कमेंट के जवाब देता हूँ। दोस्तों अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.